बेटा, आज हम लिखेंगे एन फॉर Nest. तो एन फॉर Nest लिखने से पहले आप पिक्चर देखेंगे N for nest. Nest means घोंसला, जिसमें पक्षी रहते हैं बेटा। एन फॉर नेल, ये है नेल। नेल क्या होते हैं? नाखून। N A I L nail. Nail means नाखून। आगे है N E S T nest. Nest means घोंसला। और ये आ गया net, N E T net, है ना। ये जाली सी बनी है, इसको क्या बोलेंगे? नेट। और ये देखेंगे, ये भी एक नेट है, ठीक है। और देखो बेटा, जब आप बैडमिंटन वगैरह खेलते हैं तो स्कूलों में क्या होता है, नेट लगाया होता है बीच में, तो फिर खेलते हैं बैडमिंटन, बीच में नेट लगाई होती है। तो देखो, आपको मैंने तरह तरह की नेट बता दी। अब हम लिखना स्टार्ट करेंगे। ये देखो बेटा, one two three, third line के ऊपर मैंने डॉट लगाया है। थर्ड लाइन से थोड़ा सा ऐसे एक डॉट रखना ऊपर बेटा, ऐसे, ठीक है, बिल्कुल सीधा नहीं, ऐसे इस साइड को। फिर आपने इस डॉट को ऐसे डॉट को मिलाया और ऐसे आपने आपने एक लाइन दी, आपने रेड लाइन को टच किया, फिर आपने ये स्लैंटिंग लाइन, फिर आपने स्टैंडिंग लाइन, ये क्या बन गया? एन। ये देखो एन, ऐसे लिखेंगे आप एन। ये देखो ऐसे स्टैंडिंग लाइन दे दो, स्लैंटिंग लाइन और ये स्टैंडिंग लाइन, कितना सुंदर बन गया एन, ठीक है। ऐसे standing line, slanting line, standing line, okay. ये क्या बना आपका? N. N for nest, one two three. Third line के ऊपर पेंसिल रखेंगे, थर्ड से आपने फर्स्ट लाइन, फर्स्ट से थर्ड लाइन और थर्ड से आपने फर्स्ट लाइन में जाना है, ठीक है। आप सीधी ऐसे लाइन बना सकते हैं, standing line, slanting line, standing line, ये बन गया एन। और ऐसा भी होता है कि थोड़ी सी लाइन आप ऐसे तिरछी सी रखेंगे ऐसे, और आपने ये स्लैंटिंग लाइन बिल्कुल, और ये यहाँ से ऐसे, ये बन गया एन। तो ये और भी ज़्यादा सुंदर बनेगा। तो आपने इस तरह से एन को लिखना है बेटा। तो ओके बेटू, बाय बेटा।